वेलकम दोस्तों, एक्सेल की क्लास में आपका स्वागत है। लास्ट वीडियो में हमने सीखा था फाइल को कैसे सेव करते हैं, ओपन करते हैं, पासवर्ड कैसे सेट करते हैं। और आज के वीडियो में हम कुछ मज़ेदार चीज़ें सीखने वाले हैं। आज हम सीखेंगे इसमें अलाइनमेंट, कैसे किसी टेक्स्ट को हम अलग अलग डायरेक्शन में अलाइन कर सकते हैं, लेफ्ट में, टॉप में, बॉटम में। और उसके बाद हम सीखेंगे टेक्स्ट को रोटेट करना, कैसे हम टेक्स्ट को रोटेट कर सकते हैं, और कॉलम को डिलीट करना, रो को डिलीट करना, ये हम आज के वीडियो में सीखने वाले हैं। तो आपको बहुत मज़े आने वाला है, बहुत आसान तरीके से मैं इसे समझाने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम देखते हैं अलाइनमेंट। तो अलाइनमेंट देखो कैसे हम यूज़ में ले सकते हैं। तो अलाइनमेंट के लिए देखिए, कहीं पे भी आप आ, सेल में बीच में आ, कुछ लिख लेते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हेलो, अब मुझे इसको टॉप में बॉटम में करना है, तो उसके लिए थोड़ा सा मुझे रो, ये जो रो है और कॉलम इसका साइज़ थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा। तो किसी कॉलम का या रो का साइज़ बड़ा कैसे करते हैं, देखिए बेहद आसान है। माउस पॉइंटर को यहाँ पे लाइए और इस तरह से मूव कर दीजिए, तो ये रो की जो साइज़ है वो बढ़ जाएगी। ऐसी कॉलम का साइज़ बढ़ाने के लिए यहाँ से आप इसको नीचे की तरफ कर दीजिए, ये कॉलम का साइज़ आपका बढ़ जाएगा। अगर लिखे हुए का साइज़ थोड़ा बड़ा करना है तो यहाँ से आप साइज़ को बड़ा कर सकते हैं, बार बार क्लिक करके। ये देखिए मैं इसको थोड़ा सा और स्पेस दे देता हूँ। अब अगर मान लीजिए मुझे इसको टॉप में करना है, ऊपर करना है सेल में, तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा। ये देखिए टॉप में आ गया, मिडिल में लाना है, ये मिडिल में आ गया, और ये बिल्कुल बॉटम में। तो देखा आपने कितना आसान है टेक्स्ट को रोटेट मतलब अलाइनमेंट करना। और यहाँ से हम राइट में ला सकते हैं इस तरह से, ये हम सेंटर में ला सकते हैं और ये लेफ्ट में। तो अलग अलग डायरेक्शन में हम टेक्स्ट को रोटेट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं आपका टेक्स्ट जो है बिल्कुल बीचों बीच आए, तो उसके लिए आप यहाँ से सेंटर में लाइए और यहाँ से मिडिल में लाइए। देखिए अब आपका जो लिखा हुआ टेक्स्ट है वो सेल के बिल्कुल बीचों बीच आएगा। आप सेल का साइज़ कितना भी बड़ा कर लीजिए वो हमेशा सेंटर में ही रहेगा। ये देखिए, है ना मज़ेदार चीज़। अब हम इसमें देखेंगे टेक्स्ट को रोटेट करना। तो जैसे ये टेक्स्ट है, आपको उसको रोटेट करना है, तो रोटेट कहाँ से कर सकते हैं, इसके लिए यहाँ पे एक ऑप्शन दे रखा है। यहाँ से आप टेक्स्ट को देखिए अलग अलग डायरेक्शन में आप रोटेट कर सकते हैं। जिस डायरेक्शन में आप चाहें उस डायरेक्शन में टेक्स्ट को आप रोटेट कर सकते हैं। ये देखिए, तो इस तरह से हम टेक्स्ट को रोटेट कर सकते हैं। अब हम सीखते हैं किसी कॉलम को कैसे डिलीट करना है और किसी रो को कैसे डिलीट करना है। तो इसके लिए आ, आपको करना क्या है कि थोड़ा सा हम यहाँ पे कुछ टाइप कर लेते हैं। जैसे मैं यहाँ पे कुछ नंबर लिख लेता हूँ।
तो यहाँ पे मैं नंबर लिख रहा हूँ, जिससे मैं डिलीट करूँगा तो पता लगेगा कि क्या कंटेंट डिलीट हो रहा है। ये देखिए, अब मान लीजिए मुझे बीच वाली लाइन जहाँ पे 40, 50, 60 लिखे हुए हैं इसे डिलीट करना है, तो कैसे डिलीट करना है? तो देखिए बहुत आसान है, आपको पूरे कॉलम को सेलेक्ट करना है और कॉलम को सेलेक्ट करने के बाद आप राइट क्लिक करके डिलीट पे जा सकते हैं, या फिर आप टॉप में यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है डिलीट, इस पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। किसी भी ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। तो मैं इस ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो ये देखिए पूरा कॉलम जो है आपका डिलीट हो चुका है। अगर आपको इसे वापस लाना है तो आप अंडू कर सकते हैं। अंडू करने के लिए आपको कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस जेड दबाना है। तो मैंने कंट्रोल प्लस जेड दबाया, ये देखिए कंटेंट वापस आ गया मेरा। इसी तरह मान लीजिए अगर मुझे ये वाली रो है, लाइन है, मिटानी है तो मैं रो को सेलेक्ट करूँगा और डिलीट। ये देखिए रो पूरी जो थी हमारी पूरी डिलीट हो चुकी है। वापस लाने के लिए कंट्रोल प्लस जेड। तो यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर मैं कॉलम सेलेक्ट करके रखूँगा तो कॉलम मिटेगा और रो सेलेक्ट करके रखूँगा तो रो मिटेगी। लेकिन अगर मान लीजिए मुझे पर्टिकुलर एक सेल ही मिटाना है तो हम कहाँ कैसे मिटाएंगे? तो इसके लिए देखिए आपको डिलीट पर आप क्लिक कीजिए तो देखिए वो कंटेंट पूरा आपका डिलीट हो गया और जो नीचे की वैल्यू थी ऊपर शिफ्ट हो गई। वापस लाने के लिए कंट्रोल जेड दबाता हूँ। तो इस तरह किसी सेल के कंटेंट को भी हम डिलीट कर सकते हैं। तो इसके अलावा हमारे पास एक और ऑप्शन है, यहाँ पर डिलीट के बगल में एक एरो बना हुआ है, इस पर क्लिक कीजिए और डिलीट सेल पे जाइए। और यहाँ पर मैं लेता हूँ, यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन लेते हैं पहले शिफ्ट सेल लेफ्ट। तो अगर मैं यहाँ पे 50 को डिलीट करता हूँ तो क्या होगा, ये जो 80 है यहाँ पे आ जाएगा 50 वाली जगह पर, क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है शिफ्ट सेल लेफ्ट, क्योंकि जब 50 मिटेगा तो उसकी जगह खाली हो जाएगी और वहाँ पे क्या आ जाएगा 80 आ जाएगा। तो मैंने ओके किया तो देखिए 50 डिलीट हो गया, 80 वहाँ पे आ गया। कंट्रोल जेड से हम इसको वापस लाते हैं। दोबारा हम जाते हैं डिलीट सेल पर। अब देखते हैं शिफ्ट सेल अप। अब अगर मैं इसका यूज़ करता हूँ तो 50 मिट जाएगा और 60 ऊपर आ जाएगा। ये देखिए, तो इस तरह से हम वैल्यू को रिप्लेस भी कर सकते हैं। कंट्रोल जेड से वापस लेके आते हैं, फिर से गए हम डिलीट सेल पर और एंटायर रो, एंटायर रो से क्या होगा, जहाँ पर मेरा कर्सर है वो पूरी की पूरी लाइन आपकी डिलीट हो जाएगी। तो मैंने क्लिक किया ओके पर, तो जहाँ मेरा कर्सर था वो पूरी की पूरी लाइन हमारी डिलीट हो गई। वापस लाने के लिए हमें क्या करना है, हमें दबाना है कंट्रोल प्लस जेड।
तो कंट्रोल प्लस जेड से वापस आ गया। फिर से देखते हैं, डिलीट सेल में गए। अब देखते हैं एंटायर कॉलम। इससे क्या होगा, पूरा का पूरा जो कॉलम है जहाँ पे आपके 50 लिखे हुए हैं पूरा कॉलम डिलीट हो जाएगा। ये देखिए पूरा का पूरा जो कॉलम था वो डिलीट हो गया। वापस लाने के लिए कंट्रोल प्लस जेड हमें दबाना है, जो कि अनडू की शॉर्टकट की है। तो इस तरह से हमने देखा कि कैसे टेक्स्ट का अलाइन करते हैं, रोटेट करते हैं, किसी कॉलम या रो को हम मिटाते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें। Thank you.